हमें नीड क्या है। तो फर्स्टली केपी के बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स आपको ये कहेंगे कि कोई भी आता है उसकी आपने birth time को रेक्टिफाई करना ही करना है, मगर मेरा इसमें व्यू बिल्कुल अलग है। आपके पास जो भी नेटिव जो birth time लेकर आ रहा है उसे ही आप एक्यूरेट मानेंगे, अनटिल एंड अनलेस वो खुद नहीं कहता है कि जी मेरे birth time में थोड़ा एरर है, I am not sure मेरे birth time में 10, 15, 20, 25 मिनट की एरर हो सकती है, then only आप birth time को रेक्टिफाई करें। अपना आप में हमें ब्रह्मा या गॉड नहीं बनना है, अपना आप में हमें किसी के भी birth time को गलत प्रूव नहीं करना है। हमारी प्रेडिक्शन गलत जा रही है तभी भी कोई बात नहीं है, हमें birth time उसी कंडीशन में रेक्टिफाई करना है जब वो पर्सन जो हमारे पास आ रहा है उससे आप पूछ सकते हो ज्यादा से ज्यादा कि are you sure आपका birth time कितना एक्यूरेट है। यदि वो कहता है नहीं जी मेरा birth time बिल्कुल एक्यूरेट है, तो हमने उसके birth time में कोई भी मॉडिफिकेशन नहीं करना है, इस चीज को ध्यान रखना है। क्योंकि केपी में बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स जो क्लासेस भी लेते हैं वो उनका पहला डायलॉग होता है कि birth time जरूर करेक्ट करिए, इसमें सब लॉर्ड यूज होते हैं और थोड़ा भी birth time में एरर है तो वो आपका गलत आएगा। मगर आप जो birth time वेरीफाई कर रहे हो उसके रेक्टिफिकेशन के बाद उसकी भी कोई गारंटी नहीं है कि वो सही आएगा क्या, क्योंकि ये जितनी भी टेक्निक्स हैं ये अलग-अलग क्लासिक्स में अलग-अलग टेक्निक्स हैं। मैं आपको सभी टेक्निक्स इसमें बताऊंगा, एंड में मैं बताऊंगा कि कौन सी टेक्निक आपको यूज करनी चाहिए। इनिशियली मैं नहीं बताऊंगा, उसका रीजन ये है यदि मैंने इनिशियली बता दिया तो बाकी टेक्निक्स को आप समझने की कोशिश नहीं करोगे। आप सभी समझिए, सभी क्लासिक्स पर बेस्ड हैं। नेक्स्ट कि birth time हमें रेक्टिफिकेशन वेरिफिकेशन सबसे पहले करना है, तो इसके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आता है, आपको बेसिक नॉलेज astrology की होनी चाहिए। क्योंकि जब भी हम किसी भी पर्सन का birth time वेरीफाई करके या रेक्टिफाई करके जो कुंडली बनाते हैं उसके लाइफ के इवेंट उसके बेसिस पर जस्टिफाई होने चाहिए। यदि लाइफ इवेंट जस्टिफाई हो रहे हैं तभी समझिए कि आपने जो टाइम वो किया है, करेक्ट किया है, वो करेक्ट है। अदरवाइज हम कुछ भी करके किसी को बता देंगे तो उसको क्या पता हम सही बता रहे हैं या गलत बता रहे हैं। तो इसमें ऑनेस्टी की बहुत ज्यादा जरूरत है कि आप जो भी कर रहे हो एक पर्टिकुलर टेक्निक आप पकड़ के चलोगे, दो टेक्निक पकड़ के चलेंगे, उसके बेसिस पर आपने birth time को रेक्टिफाई कर देना है। रेक्टिफाई करके उस नेटिव की लाइफ के रिलेटेड चार पांच इंपॉर्टेंट इवेंट आप जरूर नोट करेंगे और उन सभी इवेंट को वेरीफाई किए बगैर हम आगे नहीं बढ़ेंगे। यदि वो इवेंट वेरीफाई कर रहे हैं तभी आप समझिए कि आपने जो birth time rectify किया है वो करेक्ट है, अदरवाइज आप उसमें और काम करने की कोशिश करेंगे। सारी चीजें मैं आपको सिखाऊंगा। अभी मैं एक वो शेयर करूंगा आपको और उसके अंदर मैं स्टार्टिंग से सारी चीजें वन बाई वन बताता जाऊंगा। कई सारी टेक्निक है, मैथमेटिकल ज्यादा है ये टॉपिक, इसलिए सब कॉपी और पेन लेकर बैठे हैं और इसे नोट नोट करें। पीडीएफ ऑल्दो मैं प्रोवाइड करूंगा, पर हम यहाँ पर प्रैक्टिकल केसेस भी करेंगे और साथ साथ में आपको नोट करना है उन सारी चीजों को।
तो आपको स्क्रीन मैंने शेयर की है, वो आपको दिख रही होगी, birth time rectification. तो इसको हम डिस्कस करेंगे। देखिए, तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं गणेश जी की आराधना से, उनके चरणों में अपना प्रणाम करके, क्योंकि गणेश जी ही astrology के भगवान हैं, केतु देव हैं एक्चुअली astrology के भगवान, और उनके भी देवता गणेश जी हैं। अथर्व वेद जो आपका पुराण है, उस वेद है, उसके अंदर astrology को हम पढ़ते हैं और उसके जो ईश्वर हैं वो गणेश जी हैं। तो यहाँ पर हम शुरुआत करते हैं जिसे बोलते हैं श्री गणेश। सबसे पहला क्वेश्चन अराइज होता है, why BTR, birth time rectification क्यों करना है? तो देखिए, nowadays even though we have got watches, पहले के टाइम में तो वॉच होती नहीं थी, अभी आज के समय पर हमारे पास वॉचेज हैं, क्लॉक्स भी अवेलेबल हैं, और मेडिकल अटेंडेंट जो होते हैं जहाँ पर चाइल्ड बर्थ होती है हॉस्पिटलों में, वो भी पढ़े लिखे हैं। पुराने समय में मेडिकल अटेंडेंट भी पढ़े लिखे नहीं होते थे, टाइम देखना भी नहीं आता था, एक्यूरेट वॉचेस भी नहीं होती थी, इसलिए वहाँ पर तो टाइम गलत होता ही होता था, मोस्टली लोग नोट भी नहीं किया करते थे। मगर आज ये सारी फैसिलिटीज हमारे पास अवेलेबल हैं, मगर फिर भी birth time गलत होने की क्यों पॉसिबिलिटीज होती है, मैं इसका आधार बता रहा हूं, हमें birth time क्यों करेक्ट करना चाहिए, आपके माइंड में ये चीजें क्लियर होनी चाहिए। पहला है no two watches show the same time. आप मिला लेना, आपके किन्हीं भी दो लोगों की वॉच के अंदर टाइम बिल्कुल एग्जैक्टली सेम नहीं होता, थोड़ा बहुत टाइम में डिफरेंस होता है। हर एक वॉच थोड़ा बहुत स्लो या फास्ट होती है। तो आपने यदि birth time accurately note भी किया है किसी वॉच से, तो पता चलेगा कि उसमें वो खुद वॉच ही आपकी फास्ट या स्लो है, इसलिए birth time की एक्यूरेसी आपकी ऑलवेज डाउटफुल होती है। Further, there is another dimension to correct recording of birth time. Which of these timings would qualify for exact birth time? अब सबसे बड़ा सवाल दूसरा ये अराइज होता है, जिसका astrology के किसी भी क्लासिक्स में कोई क्लियर कट जवाब नहीं है, कि हम किस समय को बर्थ माने। जो चाइल्ड की बर्थ हुई, तो सबसे बड़ा क्वेश्चन ये अराइज हो रहा है कि जब उसकी बर्थ हुई तो किस चीज को हम बर्थ माने। इसमें कई सारे क्वेश्चन है। When the body of the baby is sighted, तो सबसे पहले उसकी बॉडी दिखाई देती है, उसे हम बर्थ माने। या सेकंड क्वेश्चन अराइज होता है when the body of baby completely comes out of the womb, बिल्कुल बाहर निकलती है, उसको हम माने birth time. या when the umbilical cord is cut and the infant becomes independent of mother. तो जो कॉर्ड है उसको हम कट कर देते हैं और बच्चा बिल्कुल अलग हो गया मदर से, उसे उसका birth time माने। या नेक्स्ट आता है when the infant cries and takes first breath on its own, फिर वो बच्चा रोता है उसको birth time माना है। कई बार रोने में वो एक दो मिनट तक भी लगा लेता है, तीन मिनट तक भी लगा लेता है, तो वो रो रहा है उसको हम birth time माने। तो हम ऐसा मान के चलते हैं इंडिपेंडेंटली उसने पहली बार ब्रेथ किया है तो उस पर्टिकुलर टाइम को birth time माने। या when the child is conceived, बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि जब वो कंसीव हुआ उसी को birth time मानिए। जब कंसीव होता है उसको हम बोलते हैं आदान लग्न या निषेक लग्न। तो ये बहुत सारे क्वेश्चन हैं जिनका आंसर एक्चुअली astrology में क्लियर कट अवेलेबल नहीं है, केवल बर्थ बोल दिया गया है। तो आगे चल के ये सबसे बड़ी समस्या आने लगी कि इन सभी क्वेश्चनों में से हम किस पर्टिकुलर टाइम को birth time माने। इस सभी प्रोसेस में एक एक दो दो मिनट का डिफरेंस हो जाता है और एक एक दो दो मिनट का डिफरेंस होकर इन सभी प्रोसेस को जब से वो सबसे पहले साइट हुआ से लेकर उसने फर्स्ट ब्रीथ लिया वो तब तक चार पांच मिनट का डिफरेंस हो जाता है। तो चार पांच मिनट की एरर होने की पॉसिबिलिटी होगी कि हम कौन से टाइम को birth time रिकॉर्ड कर रहे हैं। अपने सारे वहां बैठे हो आप, आपको सब वॉच भी आपके पास करेक्ट है, आप बिल्कुल केयरफुल होकर बैठे हुए। आजकल तो अलाउ कर देते हैं, जहां पे बर्थ हो रही होती है पेरेंट्स को भी जाना अलाउ कर देते हैं, आप बिल्कुल वॉच लेकर बैठे हुए हैं, मगर आपको ये ही मालूम नहीं है कि कौन से टाइम को मैं birth time मानकर चलूं। क्या वो पहली बार दिखाई दिया या वो पहली बार रो, रोया या उसने अपनी सांस ली, किसको हम मानकर चलेंगे। तो ये अपने आप में एक अनआंसर्ड क्वेश्चन है जिसका कोई क्लियर कट आंसर नहीं है। सब लोग अपने अपने तरीके से अपने अपने मेथड से इसको मानकर चलते हैं। तो इसलिए भी birth time में आपकी एरर आने की पॉसिबिलिटी होती है क्योंकि अलग-अलग लोगों का रिकॉर्डिंग का प्रोसेस अलग-अलग है। इन जनरल जो लोग मानते हैं वो ये मानकर चलते हैं कि जब वो फर्स्ट ब्रेथ लेता है, रोता है, उसको आप मानकर चलिए कि वो इंडिपेंडेंटली वो अर्थ पर तब आया जब उसने पहला सांस लिया, इससे पहले वो अलग पार्ट नहीं था, माँ की बॉडी का पार्ट था, सेपरेट चाइल्ड नहीं था। तो जैसे ही सेपरेट हुआ, हालांकि कॉर्ड को कट करते ही वो सेपरेट हो जाता है, मगर वो पहली बार जब अपना सांस लेता है उस पर्टिकुलर टाइम पर वो इस दुनिया में अवतरित होता है, ऐसा आप मान के चल सकते हो। बहुत सारे लोग ये भी मानते हैं कि वो कंसीव हुआ उस दिन ही उसके अंदर प्राण आ जाते हैं, मगर उसको हम ये मान के चलते हैं कि वो अटैच्ड होता है और मदर के उस पर कुंडली पर उसका फ्यूचर डिपेंड करता है, ऐसा हम मानकर चल सकते हैं। हम्म। सतीश सावंत जी, एक मिनट।
अब आता है डिफिकल्टीज इन रिकॉर्डिंग टाइम, गलत होने की क्या वजह है कि birth time क्यों गलत होता है। तो सबसे पहले क्वेश्चन अराइज होता है who will record the birth time, कौन रिकॉर्ड करेगा? क्या वो वेल डिफाइंड होता है क्या? वहां पर हॉस्पिटल में चाइल्ड बर्थ हुई तो वहां पे वो किसी को बोलते हैं क्या नोट करो, तो नोट करते हैं। जनरली हम देखते हैं कि नर्स नोट करती है। अब नर्स क्या इतनी केयरफुल है क्या? तो सबसे पहले क्वेश्चन अराइज होता है who will record the birth time, can it be the delivering mother, क्या जो मदर डिलीवर कर रही है वो रिकॉर्ड करेगी, या by expecting father and relatives who are outside the delivery room वो birth time रिकॉर्ड करेंगे, या by the doctor who is paying more attention to safe delivery and operation if any. तो अब डॉक्टर वहां पे होता है, उसका सारा का सारा अटेंशन होता है कि डिलीवरी सेफली हो जाए, या वो सिजेरियन हो रहा है तो वो ऑपरेशन पे उसका पूरा ध्यान होता है, या by nurse who is taking care of the newborn baby and the mother, या वो नर्स नोट करेगी जो कि उस न्यू बॉर्न बेबी या मदर का ध्यान रख रही है। There is no one who is serious to note the exact time of birth of the baby. Actual में यह होता है कि वहां पर जहां पर डिलीवरी हो रही होती है उनमें से जो अंदर जितने भी लोग होते हैं उनमें से किसी को भी इस बात से कोई मतलब नहीं है कि वो बिल्कुल एक्यूरेटली टाइम मेजर करे, क्योंकि उसके पेरेंट जो एस्ट्रोलॉजिकल अवेयर होंगे, जिन्हें जरूरत होगी कि हम इसकी कुंडली बनाएंगे और इसका भाग्य जानने की कोशिश करेंगे, वो चाहेंगे कि उसे नोट कर लें। तो मदर उस स्थिति में नहीं होती कई बार, तो मदर को पता ही नहीं होता है कि कब बर्थ हुआ है। फर्दर फादर या उसके रिलेटिव्स हैं वो आउटसाइड होंगे तो वो एक्यूरेट नोट नहीं करेंगे। अंदर बच गए डॉक्टर एंड नर्स। अब डॉक्टर और नर्स को इतनी कोई नहीं पड़ी हुई है कि वो एग्जैक्टली एक्यूरेट टाइम उसका नोट करे। हो सकता है कि वो एक दो मिनट चार मिनट वो केयरलेसली नोट कर सकते हैं, नर्स ने देख भी लिया या उसको देखने का भी ध्यान नहीं रहा, क्योंकि उसका मेन फोकस तो होगा टाइम देखने पर। इनमें से डॉक्टर और नर्स का कोई फोकस नहीं है कि किस टाइम पर बर्थ हुआ है। एक्यूरेट टाइम वो तो ये होगा कि जब फ्री हो गए तब टाइम नोट कर लेंगे और कह देंगे कि दो तीन मिनट पीछे हुआ होगा, इस तरीके से। इसलिए डिफिकल्टी होती है रिकॉर्डिंग इन टाइम के अंदर। Variation in birth time different scenario. मैं ये सारी चीजें आधारशिला इसलिए रख रहा हूं, जब आप आगे बढ़ें तो आपको ये सारी चीज माइंड के अंदर होनी चाहिए कि हम क्यों तो birth time को रेक्टिफाई कर रहे हैं, क्यों birth time रॉन्ग होता है। तो आप ऐसा मानकर चलिए कि ऑलमोस्ट हर व्यक्ति का birth time कुछ ना कुछ गलत होता है। बिल्कुल एक्यूरेट जो आपको आकर भी कह रहे हैं कि एक्यूरेट है, तो भी वो बिल्कुल एक्यूरेट होना पॉसिबल नहीं है। करंट टाइम में जिन जो पेरेंट्स खुद अंदर जाके बैठ जाते हैं जहां डिलीवरी हो रही है, वो ज़रूर नोट कर सकते हैं, क्योंकि वो इसीलिए जाकर बैठे हैं कि किस टाइम पर वो बर्थ हुआ है। बाकी अंदर जो भी पर्सन होते हैं वो उनमें से किसी का भी इस बात में इंटरेस्ट नहीं होता कि वो birth time को एक्यूरेटली नोट करें। फर्दर वही डाउट कि किस चीज को हम birth time कंसीडर करें, इसलिए कई सारे ग्रे एरियाज हैं जिससे कि birth time में एरर आती है। अब देखिए क्या-क्या सिनेरियो होंगे और इन्हीं birth time को करेक्ट करना मैं आपको सिखाऊंगा। Difference in birth time in few minutes only, तो जो हॉस्पिटल वगैरह में होते हैं वो फ्यू मिनट्स का एरर होता है, क्योंकि वो जो नोट करने में ध्यान नहीं दिया है या आगे पीछे कर दिया है उतना ही एरर होता है, इतना एरर नहीं होता कि घंटों का एरर है या बहुत सारे टाइम का एरर है। Second one, difference in birth time is an hour और सो, एक घंटे या उससे ज्यादा। तो पुराने टाइम के लोगों से आप पूछोगे तो वो कोई नोटिंग नहीं रखते थे, ध्यान रखते थे सुबह हुआ था, सात बजे के करीब हुआ था, नल आ रहा था, पानी आ रहा था, कुछ और मंदिर से घंटी बज रही थी, अजान की आवाज आ रही थी, या जो भी हो रहा था, हम सीरियल देख रहे थे, इस तरीके से बात करते हैं। तो एग्जैक्ट टाइम नहीं होता, मगर वहां पे अंदाजा होता है, तो उस केस में एरर होती है वन आवर की। Difference in birth time is more than one hour, एक घंटे से भी ज्यादा हो सकता है। अब एक घंटे से ज्यादा भी हो सकता है क्योंकि अंदाजा ही नहीं है। आपसे कह दिया कि भाई पुराने लोग ये कहते हैं कि सूरज उग रहा था जी, अब सूरज कब उग रहा था? सर्दियों गर्मियों में तो पांच बजे उग जाता है, सर्दियों में सात बजे भी नहीं उगता। सूरज उगने के थोड़ी देर बाद हम बैठे थे, आधा घंटे चाय वाय पी रहे थे, इसके बाद हुआ था, तो वहां पे वन आवर से ज्यादा की पॉसिबिलिटी होगी। Further, birth time known as vague like in the morning and evening. अब बहुतों को ध्यान है भाई सुबह का समय था, पता नहीं क्या टाइम था, नौ दस बज रहे थे या सात आठ बज रहे थे, हाँ पर सुबह हुआ था इतना ध्यान है, तो वहां तीन चार घंटे की भी एरर की पॉसिबिलिटी होती है। फर्दर, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो ज्यादातर केसेस में कुंडलियां आती हैं और जिसका समाधान काफी डिफिकल्ट है। Birth time falls on the cusp border. Border का मतलब यह होता है कि आपका जिस समय पर बर्थ हुआ उसी समय पर राशि परिवर्तित हो रही है, एक दो मिनट, चार मिनट, पांच मिनट के अंदर राशि परिवर्तित हो रही है और आपने birth time एक्यूरेटली नोट नहीं किया। एक्चुअल में जो मैक्सिमम लोग आते हैं birth time rectification के लिए अपनी चॉइस के साथ आते हैं, वो वही आते हैं जिनका कि लग्न चार पांच मिनट में चेंज होने वाला हो। तो कई बार क्या होता है उस समय पर बर्थ हुआ हो नेटिव का, जिस समय के आसपास लग्न बदल रही हो, कि सपोज आपकी एरीज लग्न है और दो तीन मिनट के बाद वो लग्न आपकी टॉरस होने वाली हो, तो ऐसे लोग ज्यादातर डाउटफुल होते हैं। और एज ए एस्ट्रोलॉजर हमें इन लोगों की समस्या का समाधान तो करना आना ही चाहिए। कि उसने आकर कहा कि जी मेरी एरीज लग्न है मगर मुझे डाउट है दो मिनट बाद ही टॉरस लग्न राइज होने वाली थी या चार मिनट बाद राइज होने वाली थी, तो वहां पर उतनी पॉसिबिलिटी, बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि उसकी लग्न डिफरेंट हो। तो ऐसे लोगों की कुंडलियों में वो खुद लोग, लोग भी कॉन्फिडेंट नहीं होते। बड़े-बड़े एस्ट्रोलॉजर्स आते हैं जो कि birth time rectification के लिए आते हैं हमारे पास, और वो अपनी कुंडलियों पर भी श्योर नहीं होते। कई बार क्या होता है कि जो इवेंट हम देखते हैं वो एरीज लग्न की कुंडली पे भी इवेंट जस्टिफाई हो रहे होते हैं और उससे नेक्स्ट टॉरस लग्न की कुंडली पे भी जस्टिफाई हो रहे होते हैं। मतलब दोनों लग्नों पर इवेंट लाइफ में जस्टिफाई हो रहे होते हैं। तो यहाँ पर हमें इसको बहुत ध्यान से देखना है और इसकी मैं दो तीन टेक्निक्स आपको बताऊँगा जब लग्न संधि पर किसी व्यक्ति का जन्म हो रहा हो। इसी तरीके से कई लोग ऐसे होते हैं, डेट पता होती है मगर टाइम बिल्कुल नहीं पता होता उन्हें, ओनली डेट is known. अब इन केसेस में एक्चुअली वैदिक astrology में कोई बहुत खास टेक्निक अवेलेबल नहीं है। यहाँ पर kpastrology का हमें इस्तेमाल करना पड़ता है कि आपको यदि डेट ही मालूम है कि भाई सुबह आज इतने तारीख को बॉर्न हुआ है, कब हुआ है ये नहीं पता, माँ को टाइम देखना नहीं आता, पिताजी थे ही नहीं वहां पर, कहीं गए हुए थे, परदेश गए हुए थे और माँ को पता ही नहीं है हुआ था जी, पता नहीं दोपहर में हुआ था, कब हुआ था, होश ही नहीं है। इसी तरीके से बहुत सारे लोगों को केवल मंथ पता होता है, कोई डेट वेट नोट करना ही नहीं आता किसी को, घर में पता ही नहीं होता, तिथि के हिसाब से याद रखते हैं। और कई लोगों को तिथि भी नहीं पता होती तो उन्हें केवल मंथ पता होता है, ये मालूम होता है कि जनवरी मंथ के अंदर बर्थ हुई है। और कई लोगों को ईयर पता होता है कि इस साल में हुई है, और ऐसे भी आते हैं जिन्हें ईयर भी नहीं पता होता, पुराने लोग वो अंदाजे से कोई भी डेट लिखवा दी और इसके बाद वो कहते हैं जी हमें तो ईयर भी नहीं पता। तो इतनी सारी पॉसिबिलिटीज होती हैं और इन सभी की समस्या का हमें समाधान निकालना है यहाँ पर इस कोर्स के अंदर कि आपका यदि किसी का birth time में फ्यू मिनट्स का डिफरेंस है तो उसे करेक्ट करना है, किसी के birth time में आवर का डिफरेंस है उसे करेक्ट करना है, कई आवर का डिफरेंस है उसे करेक्ट करना है, जो ये आते हैं इवनिंग में हुआ है मॉर्निंग में हुआ है उसे करेक्ट करना है, जिसे केवल पता है कि इस दिन को हुआ है उसका हमें उसको डेट निकाल के देना है, जिसे पता है कि इस महीने में हुआ है उसे भी डेट निकाल के देनी है, और जिसे पता है इस ईयर में हुआ है उसे भी डेट निकाल कर देनी है। इन सभी प्रश्नों का आंसर हमें देना है। अब एक और मैं आपको यहाँ पर चीज बता देता हूं पहले ही, इसको आप ध्यान से सुने जो अभी मैं बता रहा हूं। आप क्या होगा, आप बहुत सारे ऐसे एक्सपर्ट या चमत्कारिक लोग आप समाज के अंदर देखते होंगे जो आपने सुना होगा कि वो जाते ही उन्होंने डेट ऑफ बर्थ बता दी हमें, हम गए और हमें हमारी डेट ऑफ बर्थ बता दी। तो ये एक्चुअली एक विद्या होती है जिसे हम बोलते हैं देव पिशाचिनी विद्या। मैं आपको एक क्लैरिफाई कर रहा हूं क्योंकि मेरी क्लासेस में भी बहुत लोग बार बार आके कहते हैं कि हम तो आगे, उसने हमें ये चीज बता दिया। देव पिशाचिनी विद्या होती है, it is a hypnotism. इस विद्या में क्या होता है मैं आपको क्लैरिफाई कर रहा हूं। तो इसके बाद नेक्स्ट अलग अलग क्लासेस में बहुत लोग, विद्वान लोग भी ये क्वेश्चन अराइज करते हैं। देव पिशाचिनी विद्या के अंदर क्या होता है, वो उस पर्सन को आपको हिप्नोटाइज करने की कैपेबिलिटी होती है। वो कुछ भी नहीं बोलता है एस्ट्रोलॉजर, मगर आपको ये महसूस होता है उसने सही बोला है।
आपको सुनाई देगा अपने आप, इतना हिप्नोटाइज कर लेता है। और आपको जो जानकारी पहले से पता लगेगी, आपको लगेगा कि वो पर्सन वही चीज बोल रहा है और आप कहोगे उसने बिल्कुल सही बता दिया। वो फ्यूचर की कोई भी बात नहीं बता पाएगा। इसलिए इन चक्करों में बिल्कुल भी ना पड़े। जो व्यक्ति आपको कहीं आप जा रहे हो और ऐसा सुन के जा रहे हो कि इसने बिल्कुल बर्थ डेट आपकी एक्यूरेट बता दी, बिल्कुल भी गलतफहमी में ना रहे, वो आपको जो पता होती है वही आप मान लेते हो कि उसने बताई है और आप सोचते हो उसने बिल्कुल एक्यूरेट बता दिया है। तो इस तरीके की कोई विद्या एग्जिस्ट नहीं करती कि किसी भी पर्सन को देखकर कोई डेट ऑफ बर्थ बता दे, ऐसी कोई विद्या नहीं होती। चलो अब मैं बताता हूं, अब आपका किसी का बिलीव है वो कर सकता है, पर मैंने आपको एक बहुत ही जरूरी जानकारी यहां पे दे दी है। वेरियस मेथड्स ऑफ बीटीआर। अब बीटीआर के birth time rectification के बहुत सारे मेथड प्रचलन में हैं। वो है आपके एक पाराशर्स मेथड है, वरामीर का मेथड है, कालिदास का जिसे हम उत्तर कालामृत का मेथड है, हम डिस्कस करेंगे सभी। नक्षत्र शुद्धि मेथड है, ये भी हम डिस्कस करेंगे। एक केरला ज्योतिष मेथड है, इवेंट बेस्ड रेक्टिफिकेशन, ये कोई भी कर सकता है इवेंट के बेस पर। यदि आपके कोई इवेंट जस्टिफाई नहीं हो रहे तो थोड़ा बहुत आगे पीछे हम टाइम को चेंज करके कर सकते हैं। नाड़ी एंड भृगुस मेथड, ये भी मैं आपको कराऊंगा। प्री नेटल इपोक ये नहीं करेंगे हम क्योंकि इसका कंफर्मेशन नहीं है। कृष्णा मूर्ति पद्धति रेक्टिफिकेशन यूजिंग रूलिंग प्लेनेट, ये हम पूरा करेंगे। तो इसमें मल्टीपल बहुत सारी टेक्निक्स मैं आपको कराने वाला हूं। रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन अब हम शुरू करते हैं। अभी तक तो मैंने केवल आधारशिला रखी, आपको बताया क्या रिक्वायरमेंट है, किस लिए birth time में एरर होने की पॉसिबिलिटी होती है। अब रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन क्या है, हमें सबसे पहले जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था उस चीज पर फोकस करना है। Take information from the native और relative on how much accurate is birth time is recorded. आप कभी भी अपने आप ना चलें, आप उस पर्सन से ये पूछें कि आपका birth time कितना एक्यूरेट होगा। उसने कहा कि जी 6:30 है, मगर मुझे 15 मिनट की एरर की पॉसिबिलिटी है, 15 मिनट आगे या 15 मिनट पीछे हो सकता है। आप इसे कागज पे लिख लें और उसी पर काम करें। यानी कि वो 15 मिनट बता रहा है, आप अपने मन से लगा लें कि इसकी 1 घंटे गलत होगी, 2 घंटे गलत होंगी। आपको जो आपके पास नेटिव आ रहा है उसकी इंफॉर्मेशन पर काम करना है, अपना माइंड नहीं लगाना। आप एज ए न्यूट्रल, जैसे आपके पास माइंड नहीं है ऐसे बैठोगे। ये मैं आपको बहुत ही इंटरनल चीज बता रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, क्योंकि इनमें जब astrology में कई कई जगह पे माइंड लगाना होता है, कई जगह पे माइंड लगाने से नुकसान होता है। आपको बिल्कुल माइंड नहीं लगाना, रॉ जैसे एक पेपर दे दिया उस पर लिखवा लीजिए उससे अब कि आपका किस टाइम का बर्थ है और आपको कितने टाइम की एरर है। आपकी मदर फादर या फैमिली में से बताया है कि 10-15 मिनट आगे पीछे हो सकता है, तो आप उसी पर काम करेंगे, उसके बियॉन्ड आप बिल्कुल जाने की कोशिश नहीं करेंगे। This the most crucial information and must be documented immediately, मतलब इसको आपने लिखना है पूरी तरीके से। फर्दर Native narrate some stories told by his और her parents related to birth and tentative time. तो जैसे बताते हैं स्टोरीज ये कि भाई बारिश आ रही थी, दिवाली का दिन था, लक्ष्मी पूजन करने वाले थे, या इस तरीके से होली का दिन था, होली का दहन होने वाली थी, उससे आगे या पीछे उस दिन ऐसा हुआ था, गहरी बारिश हुई थी, बाढ़ आई थी, एंड लाइक that वो स्टोरीज करते हैं जिन्होंने नोट नहीं किया हो। तो अब आपको उस चीज को बड़ा ध्यान से सुनना है और उसके बेसिस पर, क्योंकि आपको यदि अंदाजा नहीं है टाइम का, फिर हम उसका birth time एक्यूरेटली नहीं निकाल सकते, क्योंकि फिर आप काम करते रहोगे, कई दिनों तक करते रहोगे, आपको सही birth time मिलेगा नहीं। इसलिए उसकी सारी स्टोरी सुननी है। जब भी आप birth time rectify कर रहे हो, वो जो भी बता रहा है उस सब चीजों को ध्यान से सुने और उसे नोट करें। Some parents record it properly, कुछ लोग प्रॉपरली रिकॉर्ड करते हैं। अब देखिए टेक्निक्स जो मैंने फर्दर बताई थी, तो इसमें सबसे पहले एक हमें दिक्कत आएगी when birth eight लग्न संधि। लग्न संधि का मतलब आपको सबको समझ में आना चाहिए कि लग्न संधि उसे बोलते हैं कि within minute, two minute, three minute, four minute, five minute, एक दो डिग्री पर वो हो, पाँच मिनट या पाँच सात मिनट के अंदर लग्न बदलने वाली हो तो उसकी पूरी कुंडली बदल जाएगी, उसका पूरा Navamsha बदल जाएगा। <coughs> एक्सक्यूज मी। तो in that one particular case आपको बहुत ध्यान देना है और सबसे इंपॉर्टेंट birth time इन्हीं के लिए होता है। फर्दर बाकी केसेस में ऑलरेडी बता चुका हूं, when birth time vary around one hour, when birth time vary by many hours, when date is not known, when month is not known, based on life events, हम लाइफ इवेंट के बेस पे करेंगे, बेस्ड ऑन फिजिकल करेक्टरिस्टिक के बेस पे भी हम birth time को रेक्टिफाई करते हैं, उसकी शक्ल सूरत देखकर, लंबाई चौड़ाई, बात व्यवहार, इन चीजों को देखकर भी हमें कई बार लग्न को डिसाइड करना पड़ता है। मेथड्स बेस्ड है यहां पर आपके, उसमें सबसे पहले हम जो मेथड यूज करेंगे लाइफ इवेंट्स पर बेस्ड मेथड देखेंगे, बेस्ड ऑन एम के मातृकारक बताऊंगा अभी मैं आपको, बेस्ड ऑन बर्थ दशा, ये सदाशिव गिरी मेथड है बर्थ दशा पर बेस्ड, इसको हम करेंगे। बेस्ड ऑन उत्तर कालामृत, तो उत्तर कालामृत पे बेस हम वो करेंगे जब आपको अप टू सेकंड्स करेक्ट करना हो किसी का birth time. आपको मालूम है करेक्ट है, आप हॉस्पिटल से वो लिखवा के लिया है छह बज के पंद्रह मिनट है, मगर छह बज के पंद्रह मिनट ही नहीं होगा, वो एक आध मिनट आगे पीछे है, कुछ सेकंड होगा, तो हम उत्तर कालामृत के कॉन्सेप्ट से करेंगे, बेस्ड ऑन kpastrology करेंगे। और नेक्स्ट वन टेक्निक है बेस्ड ऑन डिविजनल चार्ट, इसे हम करेंगे। अब देखिए ट्रेडिशनल मेथड, आप ध्यान से सुनते जाइए इसे। पुराने जमाने के जो एस्ट्रोलॉजर्स होते थे, मैं आपको बातें सारी बताऊंगा, आपने सभी को नोट करना है, सभी पर ध्यान देना है। कोर्स एंड होने के बाद मैं बताऊंगा आपको प्रैक्टिकली इनमें से यूज कौन-कौन सी चीजें करनी है। आपके पास पर्सन आया, केस समझ लीजिए कि उसकी लग्न 29 डिग्री पर है या लग्न 1 डिग्री पर है, तो लग्न संधि के आसपास है वो। 29 डिग्री का मतलब यह है कि 2-3 मिनट यदि उसका टाइम आगे कर दिया जाए तो उसकी लग्न बदल जाएगी।
और वन डिग्री का मतलब है उसकी birth time दो तीन मिनट पीछे कर दिया जाए तो उसकी लग्न बदल जाएगी। तो दो तीन मिनट की एरर तो किसी के भी birth time में पॉसिबल है, तो उसकी लग्न को किस तरीके से वो करते हैं। तो क्या किया जाता था अर्लियर टाइम में, मैं पुराना टाइम बता रहा हूं, एक्चुअली लग्न एक डिग्री चार मिनट में चेंज हो जाती है। मतलब 29 डिग्री यदि किसी की लग्न है तो चार मिनट बाद वो 30 डिग्री का मतलब नेक्स्ट साइन आ जाएगा, ओनली फोर मिनट के बाद। इसी तरीके से यदि किसी की लग्न वन डिग्री पर है तो चार मिनट टाइम को पीछे कर दीजिए, उसकी लग्न ही बदल जाएगी, लग्न का साइन ही बदल जाएगा, उसकी पूरी कुंडली बदल जाएगी, सब प्लेनेट सब साइन रोटेट हो जाएंगे। तो अब हमें क्या करना है देखिए, तो पहले ये क्वेश्चन पूछते थे जिसका लग्न संधि पर बर्थ होता था। If native is elder, उससे पूछते थे घर में बड़े हो क्या आप? यदि वो घर में बड़ा है सबसे, आज के टाइम पर ये एप्लीकेबल है क्योंकि एक दो ही बहन भाई होते हैं, पहले तो पांच छह सात होते थे तो उतनी एप्लीकेबल नहीं थी। यदि नेटिव एल्डर है then it is considered that is लग्न degree will be around thirty degree. वो लग्न लोगे जिसमें उसकी डिग्री थर्टी डिग्री के आसपास है। और यदि नेटिव यंगर है फैमिली के अंदर तो वो लग्न लोगे जिसमें लग्न की डिग्री एक वन डिग्री के आसपास है। मतलब समझिए किसी नेटिव की सपोज लग्न 29 डिग्री पर है, वो आया आपके पास कि मेरी लग्न 29 डिग्री है और मुझे डाउट है और मेरी लग्न सपोज एरीज 29 डिग्री है, मेष राशि में 29 डिग्री की लग्न है किसी नेटिव की, वो आगे आपके पास, इसे हम लग्न संधि बोलते हैं, वो कहेगा 29 डिग्री है मगर मुझे तो डाउट है, मेरी लग्न मेष की जगह वृषभ होनी चाहिए। तो हमारा पहला क्वेश्चन होगा, उससे पूछेंगे आप फैमिली में बड़े हो या छोटे हो। तो बड़े हो तो इसका मतलब 29 डिग्री आपकी लग्न की डिग्रीज करेक्ट है, और छोटे हो तब हम क्या करेंगे, उसकी वन डिग्री ले लेंगे, उसको मूव कर देंगे और उसकी लग्न को हम बदल देंगे। ये एक्चुअली astrology में प्रैक्टिकली यूज की जाती थी, मगर हम इसे आज की डेट में इसे हम यूज नहीं करेंगे क्योंकि हमारे पास और बहुत सारे टूल्स अवेलेबल हैं। पर मैं आपको बता रहा हूं कि यह भी एक तरीका है चेक करने का। दूसरा क्या तरीका है, ध्यान से देखिए। जो राशियां होती हैं बारह, उनमें छह राशियां दिन में बली होती हैं, इन्हें दिवा बलि बोलते हैं, और छह राशियां रात्रि को बली होती हैं, उन्हें रात्रि बलि बोलते हैं। मतलब सिक्स साइन दिन में स्ट्रांग होते हैं और छह साइन रात में स्ट्रांग होते हैं। इनका ऑर्डर क्या है आपका, जो एरीज, मेष, टॉरस, वृषभ, जेमिनी मतलब मिथुन, कैंसर मींस कर्क, सेजिटेरियस मींस धनु, एक्वेरियस मींस आपका कुंभ, ये छह जो साइन है मतलब one two three four nine eleven, ये स्ट्रांग होते हैं ड्यूरिंग नाइट, रात में स्ट्रांग होते हैं, इन्हें रात्रि बलि राशि बोलते हैं। एंड जो साइन है आपके five six seven eight, five means Leo या सिंह, सिक्स मीन्स वर्गो या कन्या, सेवन मीन्स तुला या लिब्रा, एट मीन्स स्कॉर्पियो या वृश्चिक, इलेवन मीन्स आपका एक्वेरियस इलेवन गलत लिख दिया ये, और ये आपका यहाँ पर ये गलत लिख दिया, ये एक्वेरियस नहीं है, सॉरी ये टेन है, तो ये मैं करेक्ट कर देता हूँ अभी। चलो मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूँगा, उसमें करेक्ट कर दूँगा इसको। ये जो रात्रि बलि है वो एक दो तीन चार और नौ और दस है, और जो डे बलि है, दिवा बलि बोलते हैं इनको, five six seven eight eleven twelve, ये ठीक है, यहाँ पे गलत हो गया एक्वेरियस। स्ट्रॉन्ग ड्यूरिंग डे, तो जनरली क्या होगा, डे टाइम पर यदि नेटिव बर्थ हुआ तो देखिए यहाँ पर कहां पे क्वेश्चन अराइज होगा कि सपोज आपको कैंसर और लियो में कंफ्यूजन हो रहा है कि उसकी कैंसर होगी या लियो होगी, तो कैंसर तो एक्चुअली रात्रि बलि है और लियो आपकी मतलब सिंह राशि दिन में बलि होती है। तो यदि इन दोनों में कंफ्यूजन हो रहा है कि उसकी लग्न कैंसर होनी चाहिए या सिंह होनी चाहिए, तो हम देखेंगे कि उसका जन्म रात्रि में हुआ है या दिन में हुआ है। यदि नेटिव का जन्म रात्रि में हुआ है और आपको कंफ्यूजन हो रहा है दो राशियों के बीच में, तो रात्रि बलि राशि को उसकी लग्न कंसीडर कर लेंगे, और यदि दिन में जन्म हुआ है तो हम उसको दिवाबली राशि को उसकी लग्न कंसीडर कर लेंगे। मैं फिर से बता देता हूं क्या है ये। आपके पास एक नेटिव आया, उसने कहा कि भाई मुझे मेरी लग्न में एरर आ रही है। ये पाराशरी कंसेप्ट है जो मैं बता रहा हूं आपको, ये पाराशरी कंसेप्ट है ये जो अभी बता रहा हूं कि मेरी लग्न में मुझे डाउट है, मेरी लग्न दो तीन मिनट में बदल जाती है, तो कौन सी लग्न होगी। तो हम देखेंगे कि उस पर्सन की लग्न, उसका जन्म रात्रि को हुआ है, तो आप यदि आपके पास ऑप्शन है तो रात्रि बलि जो राशि है उसकी उसकी लग्न हम मानकर चलेंगे, और दिन में बर्थ का ऑप्शन है तो जो दिवावली राशि है उसको हम उसकी लग्न मानकर चलेंगे। ये कई सारे केसेस में होगा। जैसे देखिए ये ट्वेल्व पाइसेस है, ये तो दिन में बलि होती है मीन राशि, और वन एरीज रात्रि में बलि होती है। अब सपोज उस पर्सन का बर्थ उसकी चेंज हो रही है लग्न, या तो मीन होगी या मेष होगी दो तीन मिनट के अंदर। अब हमें डिसाइड करना पड़ रहा है कि इनमें से कौन सी लग्न उसकी होनी चाहिए। तो हम देखेंगे उसका जन्म यदि दिन में हुआ है तो हम उसको पाइसेस या मीन मान लेंगे, और जन्म रात्रि में हुआ है तो उसकी लग्न को मेष मान लेंगे। ये कंसेप्ट पाराशर जी ने एक्सप्लेन किया हुआ है। तो मैं अभी ये दो चीजें आपको फिर से रिपीट कर देता हूं, उसके बाद मैं अगले कंसेप्ट पर जाऊंगा कि क्या था। प्रीवियस पहले के टाइम पर बहुत ज्यादा टेक्निक्स यूज नहीं होती थी, मैथमेटिकली उतना कोई लिटरेचर भी अवेलेबल नहीं था। आजकल तो हम दस जगह से सीख लेते हैं चीजों को। तब क्या करते थे कि जिसको लग्न में डाउट होता था तो एस्ट्रोलॉजर उससे पूछता था कि घर में वो सबसे बड़ा है या घर में वो सबसे छोटा है। सबसे बड़े और सबसे छोटे के केस में अप्लाई होता है, बीच वालों के केस में नहीं होता। यदि वो घर में सबसे बड़ा है तो उसकी वो लग्न मान ली जाती थी जिसमें लग्न की डिग्री थर्टी डिग्री के आसपास हो, और यदि वो सबसे छोटा है तो उसकी वो लग्न मान ली जाती थी जिसमें लग्न की डिग्री आपकी ज़ीरो डिग्री के आसपास है, एक दो डिग्री है, वो लग्न मान लेते थे। इस तरीके से उसकी लग्न निर्धारित कर देते थे, उसको कह देते थे ये तेरी लग्न है। दूसरा, अब दूसरी चीज ये देखी जाती थी कि उस पर्सन से हम ये पूछ सकते हैं, this is a Parashari concept, कि उसका जैसे रात्रि में जन्म हुआ। अब समझो जरा, चार मिनट में लग्न चेंज हो रही है, कैंसर हो रही है अभी, और चार मिनट बाद उसकी सिंह हो जाती है। अब हमें निर्धारित करना है कि उन दोनों में से कौन सी लग्न होगी। तो हम क्या करेंगे, as per Parashar concept, Cancer या कर्क जो राशि है वो रात्रि में बली होती है। तो यदि कर्क और सिंह में से आपको रात्रि में चूज करना हो तो कर्क को हम उसकी लग्न निर्धारित कर देंगे, सिंह को नहीं मानेंगे। इसी तरीके से यदि आपका एरीज और पाइसेस है, एरीज मीन्स मेष और मीन, इन दोनों में से चूज करना पड़ जाए आपको, तो मेष आपकी रात्रि बली होती है और मीन दिन में बली होती है। तो यदि उसका रात में जन्म हुआ है तो उसकी लग्न को मेष मान लेंगे, और दिन में जन्म हुआ है आपके पास जो पर्सन आया है लग्न संधि पर, तो उसकी लग्न को हम मीन मान लेंगे। तो ये टेक्निक्स यूज की जाती हैं, इन्हें हम करेंगे नहीं, मगर फिर भी मैंने आपको बताया है। अब आता है BTR using Navamsha. This is a very important concept. ये नाड़ी सूत्र बता रहा हूं मैं आपको, बड़ी रेयर टेक्निक्स है। नाड़ी सूत्र के बेस पे, Navamsha के बेस पर हम बीटीआर करेंगे। BTR using Navamsha. Navamsha आप सब समझते हो कि एक कुंडली के अंदर जितने भी प्लेनेट होते हैं उसका एक डी नाइन चार्ट बनता है, जिसको हम Navamsha चार्ट बोलते हैं। मैं एक कुंडली ले लेता हूं किसी की, जिसके अंदर मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा कंसेप्ट को। क्या हो गया? तो आपको मालूम है एक बर्थ कुंडली होती है, ये बर्थ कुंडली है और ये इस नेटिव की Navamsha कुंडली है। बर्थ कुंडली और Navamsha कुंडली की हेल्प से हम birth time को किस तरीके से रेक्टिफाई करते हैं, इसको आप सीखिएगा। ये बड़े काम का है, ये आपके इवन लाइफ के इवेंट को प्रेडिक्ट करने के भी काम आती है टेक्निक। आपको ये पता चलेगा कि किसी भी नेटिव की मैरिज किस एज में होगी, मकान किस एज में बनेगा, नौकरी किस एज में लगेगी, ये रफली आपको एज भी बता देती है। तो साथ साथ मैं ये भी बताऊंगा, इसमें बहुत सारी टेक्निक्स है, आप उसके लाइफ के इवेंट को भी प्रेडिक्ट कर सकते हो। अभी मैं इसमें समझाऊंगा किस तरीके से आपको निकालना है, थोड़ा ध्यान से समझिएगा। थोड़ी ये सारी टेक्निक्स कुछ कुछ कॉम्प्लिकेटेड है और घर पे जाके भी आपको प्रैक्टिस करना है जो मैंने बताया है। ये एक सर्कुलर वो चार्ट बना रखा है, देखिए इसके अंदर जो अंदर का ये जो सर्कल बनाया है उसमें बारह राशियां लिखी हुई हैं, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, ये राशियां लिखी हुई हैं बारह। अब ये जो वन राशि लिखी हुई है इसमें आपको पता है कि जो नक्षत्र होते हैं, अश्विनी नक्षत्र लिखा हुआ है, भरणी लिखा हुआ है और कृतिका का एक चरण होता है वो लिखा हुआ है। इसके बाद ये वृषभ राशि आ गई, इसके अंदर कृतिका, रोहिणी और मृगशिरा ये सभी नक्षत्र लिखे हुए हैं। हर एक राशि के अंदर कौन कौन से नक्षत्र आते हैं, तो ये जो दूसरा सर्कल है इसके अंदर नक्षत्र लिखे हुए हैं। अब हर राशि के अंदर, हर राशि में नौ Navamsha होते हैं। जैसे एरीज साइन है वो थर्टी डिग्री का होता है मेष, और उसके अंदर नौ Navamsha होते हैं थ्री डिग्री ट्वेंटी मिनट्स के हर एक राशि में। तो ऊपर जब देखोगे आप, यह जो सबसे बाहर वाला ये सर्किल लिखा हुआ है इसमें ये एरीज साइन है। एरीज साइन में जो नाइन Navamsha है वो लिखे हुए हैं one two three four five six seven eight nine. इसका मतलब क्या है, ध्यान से समझो। यदि कोई भी ग्रह या प्लेनेट बर्थ चार्ट में एरीज साइन में है तो वो प्लेनेट आपके Navamsha चार्ट में उसकी राशि या तो वन होगी या टू होगी, थ्री होगी, फोर होगी, फाइव होगी, सिक्स होगी, सेवन होगी, एट होगी, नाइन होगी, इसके अलावा और कोई भी नहीं होगी। तो आपका किसी भी नेटिव का यदि कोई भी प्लेनेट बर्थ चार्ट के अंदर, डी वन चार्ट के अंदर एरीज या मेष राशि के अंदर स्थित है तो Navamsha चार्ट के अंदर वो मेष राशि से लेकर धनु राशि तक कहीं पर भी अवेलेबल हो सकता है। फिर यदि किसी भी कोई भी प्लेनेट यदि टॉरस साइन में या वृषभ राशि में स्थित है तो Navamsha में उसकी स्थिति ten, eleven, twelve, one, two, three, four, five, six इन साइनों में होगी केवल। तो वृषभ राशि में यदि कोई प्लेनेट स्थित है तो Navamsha के अंदर वो इन राशियों के अंदर केवल जाएगा। तो ये इस चार्ट से आपको ये पता चल जाएगा कि कोई भी प्लेनेट यदि एरीज या मेष राशि में स्थित है तो Navamsha में वो किन किन राशियों में जा सकता है। सपोज कोई प्लेनेट यहाँ पर इलेवन लिखा हुआ है, कोई प्लेनेट ये इलेवन साइन का मतलब है आपका कुंभ राशि या एक्वेरियस में स्थित है, तो Navamsha के अंदर वो seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, one, two, three, इन साइनों में ही जा सकता है। इस पूरे चार्ट के अंदर आपको पता है बारह राशियाँ होती हैं और एक राशि में नौ नवांश होते हैं तो टोटल 108 नवांश होते हैं। टोटल 108 नवांश होते हैं पूरी कुंडली के अंदर। तो बर्थ चार्ट में जो भी प्लेनेट है वो उन 108 नवांश में कहीं पर भी जाएगा। एज के केस में जब हम उम्र की बात करते हैं एज की, तो एक नवांश वन ईयर को रिप्रेजेंट करता है। वन नवांश रिप्रेजेंट वन ईयर। ये मैं आपको इसके बारे में बता रहा हूं, केवल समझ लीजिए। आपको जो मैं आगे बताऊंगा birth time देखने का वो आसानी से समझ में आ जाएगा। तो यहां पर ये मैंने एक सर्कुलर चार्ट बना रखा है। इस सर्कुलर चार्ट से आपको ये पता चलेगा कि कौन सी राशि में यदि कोई प्लेनेट है तो नवांश में वो किन किन राशियों में जा सकता है। इससे ये पता चल जाता है किस राशि में कौन कौन से नक्षत्र होते हैं, ये पता चलता है। किस नक्षत्र के कौन कौन से चरण होते हैं, ये भी पता चलता है इस सर्कुलर चार्ट से। इसका अब इस्तेमाल किस तरीके से करना है birth time को वेरीफाई करने के लिए। birth time को वेरीफाई करने के अलावा आप अपनी कुंडलियों पर भी लगाना कि आपकी लाइफ के अंदर किस किस ईयर के अंदर इंपॉर्टेंट इवेंट हुए हैं, और ये वो इंपॉर्टेंट इवेंट होंगे जैसे आपकी मैरिज हुई, चाइल्ड बर्थ हुआ, आपने कोई मकान खरीदा, या आपके साथ कोई मिस हैपनिंग हुई, बहुत बड़ी ऐसे इंपॉर्टेंट इवेंट की मैं बात करूंगा। और इसे लगाकर हम देख सकते हैं ये नाड़ी सूत्र है, भृगुनंदी नाड़ी और ध्रुव नाड़ी का एक कॉम्बिनेशन है। तो मैं अभी इसको आपको अप्लाई करना बताता हूं। देखिए यहां पर ये मैंने लिखा हुआ है, इसको जस्ट इसको अप्लाई करूंगा। पहले मैं लिखा हुआ पढ़ के बता देता हूं आपको क्या करना है। फाइंड नवांश ऑफ द लग्न। सबसे पहले आपको लग्न का नवांश पता करना है, लग्न का नवांश। तो देखिए कैसे पता करना है, प्रैक्टिकल केस में मैं आपको ये एक्सप्लेन कर रहा हूं। इस नेटिव का मुझे पता करना है कि इसकी लाइफ के अंदर किस किस ईयर के अंदर इंपॉर्टेंट इवेंट हुए होंगे। तो आपको क्या करना है, इसकी लग्न मालूम करनी है। सबसे पहले आप एक कॉपी कॉपी ले लो, नोट करो इसे, कॉपी पेन ले लो, नोट करो, नहीं तो वो सीख नहीं पाओगे। इसकी आप लग्न देख लीजिएगा, लग्न का साइन ट्वेल्व है। मैं भी कॉपी पेन ले रहा हूं और नोट करूंगा आपके साथ साथ, क्योंकि ये सीखना है। इसमें सारा जो बीटीआर का जो पूरा कोर्स चलेगा वो इसी तरीके से चलेगा, केवल बरवली पढ़ के आप नहीं कर पाएंगे इसे, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, मैथमेटिक्स भी लगेगी आगे और समझने में भी थोड़ी दिक्कत आएगी, तो हम इसे थोड़ा पीसफुली करेंगे। आप लग्न का सबसे पहले नोट कर लीजिए कि लग्न की राशि कौन सी है, ट्वेल्व। अब ये लग्न एक्चुअली किस नवांश में गई है, नवांश की लग्न देख लीजिए, वो है टेन। तो बर्थ की लग्न होगी ट्वेल्व और नवांश की लग्न होगी टेन। तो इसको हम कैसे मार्क करेंगे, जो मैंने अभी ये सर्कुलर चार्ट बनाया था उसके अंदर देखिए, ये मैंने सर्कुलर चार्ट लिया है।
तो यहाँ पर ये ट्वेल्व है इसकी लग्न और इसके अंदर Navamsha का साइन आ रहा है टेन। ये आपका ये फिक्स हो जाएगा इस पर्टिकुलर पर्सन के लिए ट्वेल्व एंड टेन। इसे मार्क कर दूँ मैं यदि इसको, तो यहाँ पर ये फिक्स हो गया ट्वेल्व टेन कि इसकी लग्न ट्वेल्व है और उसके अंदर Navamsha की राशि टेन है। तो इसको ट्वेल्व टेन को आप मार्क कर लीजिए, फिक्स कर लीजिए ट्वेल्व टेन। आगे आप कैसे देखना है, ये बिगिनिंग ऑफ लाइफ है इस पर्सन की। ये पर्सन जिस दिन बॉर्न हुआ, पैदा हुआ, शुरुआत हुई, वो इस जगह से हुई है कि इसकी जो लग्न थी वो ट्वेल्व थी और Navamsha की लग्न ट्वेल्व साइन के अंदर आपने टेन मार्क कर लिया। This the beginning of this person. अब इस पर्सन की लाइफ में कौन-कौन से साल में इंपॉर्टेंट इवेंट होंगे उसको हम किस तरीके से देखेंगे, देखिए। अब इसका लग्न के बाद जो सबसे पहले प्लेनेट आ रहा है सैटर्न। लग्न के बाद सबसे पहले प्लेनेट सैटर्न आ रहा है। सैटर्न को आप नोट करिए और आप इसकी देखिए राशि कौन सी है। सैटर्न लिख लीजिए आप। सैटर्न की राशि कौन सी है, वन। और Navamsha में किस राशि में गया आप देखिए, Navamsha में भी वन राशि में गया है। सैटर्न की राशि वन है, Navamsha में भी वन राशि में गया है, तो ये वन वन हो गया इसका। अब देखिए सर्कुलर चार्ट को हम कैसे यूज करेंगे। अब वन वन ढूंढ लीजिए, देखिए ये वन रहा और इसके अंदर Navamsha वन ये हो गया आपका, ये आ गया वन वन। सबको वन वन दिख रहा होगा। अब हमें क्या करना है, जो हमने स्टार्टिंग का पॉइंट मार्क किया था वो ट्वेल्व में टेन मार्क किया था, ट्वेल्व टेन, और ये क्या आ रहा है वन वन। तो इस टेन से इस वन तक काउंट करेंगे, वन टू थ्री फोर। अब फोर लिख लीजिए। इस नेटिव की लाइफ के अंदर फोर्थ ईयर के अंदर कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ होगा। और बताता हूं, देखिए तो फोर्थ ईयर में इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ होगा, आपने फोर नोट कर लिया। अब मैं इसकी कुंडली का दूसरा प्लेनेट देखता हूं, सेकंड प्लेनेट देखता हूं, इसका सैटर्न चला गया। सैटर्न के बाद आप आगे बढ़ जाइए, इसके बाद ये देखिए थ्री साइन के अंदर मरकरी भी है, मार्स भी है और सन भी है। तो सबसे पहले मैं ले लेता हूं इसका मार्स। तो मार्स के, मार्स को आप नोट करेंगे, क्या नोट करेंगे, मार्स लिख लीजिए आप। तो मार्स की राशि तीन है और Navamsha में किस राशि में गया है वो देख लीजिए वन। तो इसको लिख दीजिए three oblique one. Mars three sign में है, Navamsha के अंदर वन साइन में है। तो मैं इसको सर्कुलर चार्ट को कैसे यूज करूँगा, देखिए ये थ्री साइन है आपका यहां पर आ रहा है और थ्री साइन में वन देखिए यहां पर आ रहा है, यहां पर। तो ये थ्री वन आया। अब क्या करना है मुझे, जो मैंने स्टार्टिंग में मार्क किया था ट्वेल्व में टेन, बिगिनिंग जो मैंने बोला था वहां से गिनना शुरू करूँगा। तो वहाँ से गिनना शुरू करूँगा वन और वहाँ तक चला जाऊँगा थ्री वन तक, वन टू थ्री, और ये बीच में नाइन आ गए ट्वेल्व, फिर नाइन आ गए ट्वेंटी वन यहाँ तक हो गए, twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven, twenty eight. Twenty eight year में इस नेटिव की लाइफ में और इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ होगा ट्वेंटी एट ईयर, ये मैंने नोट कर लिया ट्वेंटी एट। अब तीसरा और एक प्लेनेट देखूँगा मैं, अब मैं इसका देखूँगा मरकरी। मरकरी भी यहाँ पे थ्री साइन में, तो मरकरी नोट कर लो, इसका साइन नोट करो बर्थ चार्ट में थ्री। अब Navamsha में देखिए किस राशि में गया मरकरी, वो नाइन में चला गया, तो थ्री ऑब्लिक नाइन देखेंगे अब हम, थ्री ऑब्लिक नाइन। तो अब हम, मैं इस सर्कुलर चार्ट में जाऊँगा, देखिए वापस से सर्कुलर चार्ट में थ्री है और थ्री के बाद नाइन ये यहां पर आ रहा है, थ्री नाइन ये, तो मैं वहीं से गिनना शुरू करूंगा। ट्वेल्व टेन इसका स्टार्टिंग पॉइंट है, ध्यान रखना जो लग्न का हमने देखा था वहां से गिनेंगे हम। ये तीन ये हुए, फिर वन साइन में नाइन Navamsha आएंगे बारह, टू साइन में नाइन आएंगे इक्कीस, इक्कीस यहां तक हो गए, और बाईस, तेईस और चौबीस, ट्वेंटी फोर काउंट कर लिया मैंने, ये टोटल ट्वेंटी फोर आ गया। तो three nine twenty fourth year में इस नेटिव की लाइफ के अंदर इंपॉर्टेंट इवेंट रहा होगा, ये मैंने एक नेक्स्ट नोट किया है। और अगला मैं देख लेता हूं, सूर्य भी यहां पर ही स्थित है, सन थ्री साइन के अंदर, तो सन लिखो, और सन जन्म कुंडली में थ्री साइन में, Navamsha के अंदर सन थ्री साइन में चला गया, तो थ्री ऑब्लिक थ्री लिख लीजिए। अब मैं थ्री ऑब्लिक थ्री देखूंगा, थ्री ऑब्लिक थ्री, तो थ्री ऑब्लिक थ्री देखिए वो यहां पर आ रहा है थ्री ऑब्लिक थ्री, तो वहीं से काउंट करूंगा जो लग्न की स्थिति थी ट्वेल्व टेन ये फिक्स की थी हमने। तो देखिए तीन तो यहाँ पे है, नाइन यहाँ पे है, थ्री नाइन ट्वेल्व, फिर नाइन यहाँ पर आए, twenty one, twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven, twenty eight, twenty nine और ये थर्टी ईयर में हो गया, तो इसको थर्टी ईयर लिख लीजिए। थर्टीएथ ईयर के अंदर भी इस नेटिव की लाइफ के अंदर इंपॉर्टेंट इवेंट हुए होंगे। इस तरीके से आप सभी ग्रहों को लिख सकते हो। मैंने ये एग्जांपल बताया है चार ग्रह लेकर। अब इसमें एक चीज जो बता देता हूं वो क्या है कि सैटर्न का आपने लिखा होगा फोर ईयर आया था, मार्स का आपने लिखा होगा ट्वेंटी एट ईयर आया था, मरकरी का आपने लिखा था ट्वेंटी फोर ईयर आया था, सन का आपने लिखा था थर्टी ईयर आया था, इंपॉर्टेंट इवेंट के। तो पहली चीज यह ध्यान रखना है जो इवेंट इतने ईयर कंप्लीट होने के बाद होगा, मतलब जो फोर ईयर आया है इसका मतलब ये नेटिव चार साल का हो गया होगा, चार से पांच साल के बीच में हुआ होगा। तो जो इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ होगा it in between four to fifth year, four to fifth year, पहली चीज। दूसरा, मार्स के केस में ट्वेंटी एट, वो सॉरी मरकरी के केस में ट्वेंटी फोर आ रहा है, तो मरकरी के केस में ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी फिफ्थ ईयर के बीच में इवेंट हुआ होगा, यह ध्यान रखना है। फिर मार्स के केस में कौन सा आ रहा है, मार्स के केस में यह आ रहा है ट्वेंटी एट ईयर, इसका मतलब मार्स से रिलेटेड इवेंट ट्वेंटी एट से ट्वेंटी नाइन्थ ईयर के बीच में हुआ होगा। फिर आ रहा है सूर्य, सूर्य के लिए आपका आ रहा है थर्टी, तो थर्टी और थर्टी फर्स्ट ईयर के बीच में इवेंट हुआ होगा।
इस नेटिव की लाइफ के अंदर। अब आप इससे क्वेश्चन रेज करोगे कि भाई साहब इन इन ईयर्स में आपकी लाइफ के अंदर कोई इंपॉर्टेंट इवेंट हुए थे क्या? मैं आपको birth time वेरिफिकेशन और birth time rectification के साथ साथ आपको यहाँ पर मैं ये भी बताऊँगा, उस नेटिव के बारे में आप बहुत कुछ प्रेडिक्ट कर सकते हो इस टेक्निक को यूज करके, और ये आपका नाड़ी का बहुत इंपॉर्टेंट सूत्र है। अब इस पर्सन से क्या कहोगे आप? आप कहोगे कि आपकी लाइफ के अंदर इन इन ईयर्स के अंदर आप याद करके बताइए कोई आपके इंपॉर्टेंट इवेंट हुए थे क्या? वो बताता है हाँ बिल्कुल सर्टेनली इंपॉर्टेंट इवेंट हुए थे। तब आपको और कुछ रेक्टिफाई करने की जरूरत नहीं है, उसका birth time वेरीफाई हो गया और आपको उसको कह दीजिए ये आपका जो भी birth time अवेलेबल है इट इज करेक्ट. मगर वो कहता है नहीं नहीं मेरे इस, इस ईयर में नहीं हुए थे, एक या दो साल आगे या पीछे हुए थे। ध्यान दीजिएगा इस चीज पे। वो कहता है नहीं इस, इस ईयर में नहीं हुए थे, एक या दो साल आगे या पीछे हुए थे, और वो आपको कहता है कि मेरे birth time में पांच से दस मिनट या पंद्रह मिनट का डिफरेंस है। तब आपको क्या करना है, उसके टाइम को आगे पीछे करना है और उसके Navamsha को बदल देना है। टाइम को कितना आगे पीछे करना है कि उसका Navamsha की लग्न टेन की जगह नाइन हो या इलेवन हो, इस तरीके से आपको करना है। और फिर आपको ये निकालने हैं यही ईयर्स किन किन ईयर में, तो वो जो बता रहा है उससे मैच कर जाएँगे और आप इस तरीके से birth time को बिल्कुल एक्यूरेटली रेक्टिफाई करने में कैपेबल होंगे। I am again repeating it, ये बहुत ही सटीक टेक्निक है, आपको मैं एक्चुअल बता रहा हूं ये। और इस सटीक टेक्निक से आप ना केवल उसका birth time वेरीफाई कर दोगे और सही हुआ तो आप उसकी नजरों में एक बहुत बड़े एस्ट्रोलॉजर हो जाओगे। आप बताओगे कि भाई देखिए यहां पर एजेस आई, मैं आपको astrology का गुर बता रहा हूं, एज आई फोर, ए, एक एज आई उसकी ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी फिफ्थ जो मैंने बताई है, एक आई फोर टू फाइव, इसको नोट करके रखिए, twenty nine to twenty eight to twenty nine, thirty to thirty one. अब देखिए क्या आप एक कॉमन आइडिया लगा सकते हो, यदि आप थोड़ा देखोगे तो फोर टू फाइव में तो या तो वो बीमार हुआ होगा, ऐसा ही कुछ इवेंट हुआ होगा, और क्या हो सकता है। इसके बाद आप जाओगे ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी फाइव, तो बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है उसकी नौकरी लगी होगी ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी फाइव के बीच में, और कौन सा इंपॉर्टेंट इवेंट हो सकता है। तो आप उसको कहोगे भाई आपकी पच्चीसवें साल में नौकरी लगी थी क्या? वो कहेगा हाँ जी लगी थी। इसके बाद ट्वेंटी एट से ट्वेंटी नाइन हो गया, तो नौकरी लगने के कुछ समय बाद डेफिनेटली चाइल्ड बर्थ होती है या मैरिज, सॉरी मैरिज होती है, तो मैरिज होगी, आप कहोगे आपकी मैरिज ट्वेंटी नाइन्थ ईयर में हुई थी क्या? तो वो कहेगा हाँ जी ट्वेंटी नाइन्थ ईयर में मेरी मैरिज हुई थी। फिर नेक्स्ट आ रहा है थर्टी एंड थर्टी वन, तो ट्वेंटी नाइन्थ ईयर में मैरिज हुई थी, तो थर्टी से थर्टी फर्स्ट ईयर के अंदर डेफिनेटली चाइल्ड बर्थ होगी। आप उसको तीन या चार इवेंट बगैर पूछे बता दोगे, यदि उसका birth time एक्यूरेट है तो वो खुश हो जाएगा और आपकी वाई वाई करेगा और दस लोगों को जाके बताएगा कि भाई पंडित जी महाराज ने या ज्योतिषी जी महाराज ने तो मेरी सारी बातें जाते ही देखते बता दी बगैर मेरे से कुछ पूछे हुए। और ये आपकी बिल्कुल सटीक टेक्निक है। इस तरीके से हम क्या करेंगे, ये आप जो भी ये प्रैक्टिस करते हो astrology, उनके लिए बहुत पक्के सूत्र हैं, आप जो इन्हें नोट करके रखिए, ये बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। अब क्वेश्चन हमारा यहाँ पर है birth time rectification का। तो मैं सबसे पहले आप लोगों से पूछूँगा ये समझ में भी आया कि नहीं, तभी आगे बढ़ेंगे हम, क्योंकि इसमें जो भी टेक्निक है उसके बाद मैं आपसे हर एक बार पूछूँगा, किसी को समझ में नहीं आया हो तो वो सबसे पहला काम है। इसमें हम थोड़ा स्लो चलेंगे, ज़्यादा कराऊँगा भी नहीं मैं, एक एक क्लास में एक एक दो दो टेक्निक ही कराऊँगा। एक्सक्यूज मी, चलो अभी जो न्यू है उनके मुझे नेम्स ठीक से नहीं पता है, तो आप लोग खुद ही बता देंगे, तो उसके बाद नेक्स्ट टाइम मुझे ध्यान रहेगा। सबसे पहले आ रहा है सुमंगल भविष्य।
जी नमो नमः गुरु जी।
जी नमो नमो।
गुरु जी मेरा प्रश्न ये, मेरे दो प्रश्न हैं। पहला तो ये कि आपने जो ये बताया था कि जैसे सूर्य का हमने तीस साल इकतीस साल निकाला, इसी तरह से चार और पांच साल निकाला, तो जैसे हम आपने तो ये बता दिया कि अ, कोई शादी हुई होगी या बीमार हुआ होगा बच्चा बचपन में, तो हम लोग बस ये बीमारी और ये शादी वगैरह जॉब का ही बताएं, क्योंकि जो ग्रह आपने बुध का, सूर्य का और मंगल का लिया, या उससे रिलेटेड कुछ बताएं, जैसे जिन घरों में वो रूल कर रहा है, कुछ ऐसा देखकर बताएं, या जर्नली बस शादी और ये बच्चे।
नहीं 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 नहीं, जनरली मतलब आपको एक अंदाजा लगाना है कि उस टाइम पर, वैसे तो हमें ये birth time rectification में तो उस पर्सन से ही पूछना है कि इन इन एज में आपकी लाइफ के अंदर कोई इंपॉर्टेंट इवेंट हुए थे क्या। यदि वो कहता है इंपॉर्टेंट इवेंट हुए हैं तो इसका मतलब ये करेक्ट है। अब मगर दूसरी चीज़ जो हम एज ए प्रेडिक्शन में यूज़ करते हैं तो ये हमें अपना कॉमन सेंस यूज़ करना है कि इस एज में कौन से इंपॉर्टेंट इवेंट हो सकते हैं, क्योंकि इस तरीके से आपको उसके ज़्यादातर इंपॉर्टेंट इवेंट मिलेंगे लाइफ के, जो अधिकतर।
मतलब वो बाहर मतलब वो बाहर विदेश भी जा सकता है, या उनके घर में कोई नया अ, कोई सामान भी आ सकता है, है ना, कुछ भी हो सकता है।
यस, नहीं, हाँ पॉसिबिलिटी है उसने प्रॉपर्टी खरीदी हो या विदेश गया हो या नौकरी लगी हो, मतलब अब जैसे विदेश जाएगा तो नेचुरली नौकरी के लिए जाएगा या पढ़ने के लिए जाएगा, तो उसी से लिंक्ड होगा।
तो वो उन तो हम ये कोशिश कर सकते, जी, ये हम ये कोशिश कर सकते हैं उस ग्रह से संबंधित जिन भावों में वो रूल कर रहा है उसको पकड़े।
नहीं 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 नहीं, फिर आप दशाएं लगाओ यदि आप और भी ज्यादा डिटेल में जाना चाहते हो कि उस समय पर कौन सी दशा चल रही थी, किन भावों की दशा चल रही थी, उन भावों से रिलेटेड रिजल्ट मिलेंगे, और भी एक्यूरेट चाहते हो तो।
नहीं जरूरी नहीं है। अच्छा। जी ठीक है गुरु जी।
जी जी जी, आबा आबा गुप्ता।
अ, जी सर मेरे दो क्वेश्चंस हैं।
हम्म।
अ, पहला जो आपने कंसेप्ट बताया दिवा बलि और रात्रि बलि वाला, तो सर इसमें डे एंड नाइट जैसे हम काउंट करते हैं, तो जैसे हम जनरली तो पूरा एक दिन सुबह सूर्योदय से लेके नेक्स्ट डे का सूर्योदय का जो ए-, एक मिनट होता है तो उसमें पूरा एक दिन काउंट होता है।
ना।
तो सर यहाँ पे कैसे टाइम काउंट करेंगे डे एंड नाइट?
हम्म। नहीं, डे नाइट जो सूर्य सनसेट से नेक्स्ट सनराइज तक नाइट होती है और सनराइज से सनसेट तक डे होता है।
सर जैसे नॉर्मली वैसे ही काउंट करना है ना, जैसे कि
हाँ, नॉर्मली रात इज रात, उसमें कोई काउंट कुछ नहीं है। ये देखना है कि भाई उसे पूजना है, रात्रि का जन्म है, तो यदि आपको कहीं कंफ्यूजन हो रहा है दोनों उसमें से लग्नों में से, तो जो रात्रि बलि जो अवेलेबल है तो उसको हम मान लेंगे, और दिन का जन्म है तो डे बलि को मान लेंगे। मगर ये वर्केबल सोल्यूशन है, कोई एक्यूरेट सोल्यूशन नहीं है। इसके बहुत ज़्यादा सक्सेस रेट नहीं है, पर इसको यूज करते हैं। पाराशर जी ने भी ऐसा मेंशन किया है।
ठीक है सर, सूर्योदय से सूर्यास्त तक लेना है, ठीक है।
जी जी जी।
सर मेरा सेकंड क्वेश्चन है, जैसे कि किसी का ईयर भी कभी नहीं पता होता है, ऐसे
वो आगे चलेंगे, अभी नहीं बता सकते वो।
केसेस भी होते हैं, तो जैसे अभी आपने टेक समझाई, तो हम अगर उसको टाइम और डेट पता है तो, तो सर ईयर को भी वैसे ही चेंज करके अगर टाइम और मंथ पता है और ईयर नहीं पता तो इवेंट बेस करके हम ऐसे ही कैलकुलेट कर सकते हैं जैसे आपने बताया।
नहीं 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 कर सकते, उसका क्वाइट कॉम्प्लिकेटेड है और उसकी एक्यूरेसी बहुत कम है। ईयर पता नहीं है, वो हम केपी से निकालेंगे, मगर उसकी एक्यूरेसी लेवल बहुत ज़्यादा कम है।
अच्छा,
निकालेंगे हम, टेक्निक्स आर अवेलेबल, पर उसको आप बहुत ज़्यादा एक्यूरेटली नहीं बता सकते। ईयर भी नहीं पता है तो इट्स वेरी डिफिकल्ट.
तो फिर सर केपी और प्रश्न कुंडली फिर यही रह जाता है फिर सोल्यूशन।
हाँ, उसके अंदर प्रश्न कुंडली रह जाता है, ओरेरी या प्रश्न कुंडली निकालने की टेक्निक्स अवेलेबल है, मगर उसके जो रिजल्ट हैं वो बहुत ज़्यादा सटीक नहीं है। मैं कराऊँगा आपको।
ठीक है sir, thank you. Okay sir, ठीक है sir, thank you.
Sushant Kumar ji
ji sir प्रणाम।
प्रणाम।
सर आपने जो बोला था कि संधि लग्न में अगर किसी का 29 डिग्री के आसपास होगा या जीरो से दो डिग्री के बीच होगा तो इसमें अगर घर में जो सबसे बड़ा है तो हम ज़्यादा डिग्री वाला जो 29 डिग्री वही लग्न को मानेंगे और जो दो से जीरो से दो डिग्री के बीच होगा अगर ये घर में सबसे छोटा होगा तो मानेंगे।
हम्म जी।
इसी लग्न यहाँ पर जो उनतीस डिग्री से नीचे लेंगे या जीरो से दो डिग्री के बीच लेंगे?
नहीं नहीं, जैसा बड़ा है तो हम ये वो लग्न ले लेंगे जिसमें डिग्रीज हायर आ रही हैं, ट्वेंटी नाइन या ट्वेंटी एट।
नहीं नहीं अगर कि, किसी का अगर ये के, मतलब उनतीस डिग्री से नीचे ऊपर जाएँगे या दो तीन डिग्री आगे पीछे भी ले सकते हैं हम?
नहीं, वो केवल आपका लग्न केवल वो करने के लिए डिग्रीज नहीं हम डिसाइड करेंगे उसके बेस पर कि लग्न ये रही होगी, ऐसा मानकर चलेंगे।
अच्छा।
लग्न निर्धारित करेंगे, डिग्री नहीं निर्धारित करेंगे।
आ, और एक और अ, अभी आपने जो बीएनएन के थ्रू एक टेक्निक बताया उसमें मेरे को समझ नहीं आया।
समझ ही नहीं आया, चलो कोई बात नहीं, मैं समझाता हूँ फिर से। नेक्स्ट डे पार्था सारथी सरकार, मैं समझाता हूँ अभी।
प्रणाम सर।
जी प्रणाम।
तो जो आप जो सर्कल दिखाया वो बनाएँगे कैसे?
बनाएँगे कुछ नहीं है, जो आपको मैं शेयर करूँगा, आप बनाना चाहो तो सर्किल लेके बना लेना, नहीं इसे ही यूज कर लेना जो मैं भेजूँगा आपके पास।
अच्छा अच्छा, मैं ऐसे सॉफ्टवेयर में मिलता है?
बना भी सकते हो, बनाने को तो इसमें वो नहीं है, पर उतनी मेहनत क्यों करोगे, आजकल तो सब अवेलेबल है ही।
सॉफ्टवेयर में कैसे निकालेंगे सर?
सॉफ्टवेयर में तो ये अवेलेबल है, आपको ये गूगल भी करोगे उस पर भी मिल जाएगा।
पिक्चर इसको नाम की सर्कुलर चार्ट बोलते हैं क्या?
हाँ, सर्कुलर Navamsha बोलते हैं इसको।
सर्कुलर Navamsha.
जी।
अच्छा, और वो जो वो जो बताया आप, जो ईयर का जो इवेंट बताया आप, इसमें एक्यूरेट इवेंट पकड़ सकता है क्या सर?
क्या कह रहे हो?
वो जो four year twenty years twenty four years thirty years का जो इवेंट पकड़ा था, कुछ कुछ हुआ, उसमें क्या हुआ था वो निकल सकता है क्या सर?
हाँ, नहीं वो अभी बा, कोई बात हो चुकी है ना, क्या हुआ था के लिए आप उस समय की दशा वगैरह लगा के एनालिसिस करिए कुंडली को। ये केवल इतना पता चलेगा कि पट, आपके लाइफ के अंदर इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ होगा। अब आपको ये पता चल गया उस साल में इवेंट हुआ है तो आप उसकी कुंडली में चले जाओ और कौन सी दशाएँ चल रही हैं उस समय पर, किन भावों की, उससे रिलेटेड इवेंट आप प्रेडिक्ट कर सकते हो।
तो इसमें प्रेडिक्शन के लिए तो अच्छा सा एक मेथड हो गया सर, इवेंट पकड़ने के लिए।
क्या हो गया?
इवेंट पकड़ने के लिए एक बहुत इजीली मेथड हो गया इसमें।
हाँ, मतलब आप उसके बाद दशाएँ वगैरह लगाइए, इससे आपको ये पता चल गया कि कब उसकी लाइफ में इंपॉर्टेंट इवेंट हुए हैं। अब उस समय पर किन भावों की दशाएँ चल रही हैं उस हिसाब से आप प्रेडिक्ट कर लीजिए।
Okay sir, thank you sir.
ji Rastogi ma'am, madam unmute कर लीजिए।
sir sir हमारा एक क्वेश्चन था। हाँ जी, अनम्यूट किया।
जी
सर हमारा क्वेश्चन था, हमारे बे, बड़ा बेटा है, उसका जो 6:45 का इवनिंग का जन्म है, लेकिन उसका जो लगन बन रहा है वो वृश्चिक बन रहा है।
हाँ।
तो वृश्चिक आपने कहा कि दीपावली है, तो इसका मतलब उसका टाइम हम गलत ही समझे, और उसका जो लगन की डिग्री है वो 9 डिग्री है।
हाँ। हाँ, नाइन डिग्री है। नाइन डिग्री वाले की तो गलत नहीं हो सकती लग्न।
जी।
नाइन डिग्री में तो
तो सर लेकिन आपने आपने बोला कि दीपावली लगन,
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं बोला मैंने, नहीं ऐसा नहीं बोला मैंने, ये बोला है कि लग्न संधि पे यदि किसी का जन्म हुआ हो, आपको कंफ्यूजन हो तो ये पाराशर जी ने कहा है रात्रि में जन्म हो तो रात्रि बलि मान लो और डे में जन्म हो तो दिग्बली मान लो, दीपावली।
सर मतलब शाम का जन्म है तो दीपावली लगन क्यों बन रहा है?
नहीं नहीं, रात्रि में दीपावली भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है। लग्न संधि के जब कंफ्यूजन हो रहा है तब ये एक रास्ता बताया गया है। रात्रि में भी कोई भी लग्न हो सकती है, जरूरी थोड़ी है रात्रि में रात्रि बलि होंगी या दिन में दिन बलि होंगी।
ठीक है सर, मत ठीक है सर, हम वही समझ रहे थे कि अच्छा ये लगन क्यों है।
हाँ, कोई भी पॉसिबल है।
ठीक है सर।
जी ज्योति कृष्ण मैम।
हाँ जी नमस्कार जी।
जी नमस्कार मैम।
One doubt was clear because मैं तो वो प्लानर्स के बारे में, हाउस के बारे में, whether the difficult the important event is connected with the dasha और प्लानर, सो तो आपने बता ही दिया वैसे तो, ऐसा कुछ नहीं है, सम इंपॉर्टेंट इवेंट उस टाइम में बस इतना ही है।
जी हाँ जी जी जी।
And second another question is, software to software different हो रहा है जी लग्न का, तो उसमें क्या कर रहे हैं वैसे?
सॉफ्टवेयर
ए, एक सॉफ्टवेयर में अगर 15 डिग्री दिखा रहा है ना तो 13 डिग्री दिख रहा है, दूसरे में तो एकदम से 26 डिग्री दिखा रहा है। ऐसा सॉफ्टवेयर टू सॉफ्टवेयर।
तो तो मैं मैं फिर आपको मैन्युअली कैलकुलेट करना सिखा सकता हूँ, इसका तो एक ही उपाय है। मैं आपको कैलकुलेट करना सिखा देता हूँ तो सॉफ्टवेयर की जरूरत नहीं पड़ेगी।
अच्छा।
ऐसे केस में you can calculate and verify it.
अच्छा। अच्छा।
हाँ, मैं आपको वीडियो सेंड कर दूँगा एसेंडेंट कैसे कैलकुलेट करते हैं, आप देख लेना।
ठीक है।
इसके बाद यदि आपको फिर भी डाउट रहते हैं तो आप मेरे से डाउट भी मैं क्लियर कर दूँगा, कोई इशू नहीं है।
ठीक है। ठीक है जी, थैंक यू.
जी जी, चलो मैं अभी इसको फिर से एक बार एक्सप्लेन कर रहा हूँ।
ओके।
सुशांत जी को समझ में नहीं आया, बाकी किसी ने और किसी का कोई डाउट तो नहीं है? नहीं है तो देखिए,
नहीं जी, वेरी क्लियर हो गया।
हाँ मैं इसको फिर से एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ।
And we can see Matrikar and we can see uh, Gemini dasas also ना, वैसे मातृकारक।
नहीं नहीं ma'am, ma'am I will explain all those, पर हम वन बाई वन चलेंगे। इसको स्लो पेस से कर रहे हैं, नहीं तो कोई सीख नहीं पाएगा।
ओके जी।
मैं वो मातृकारक वाला बता दूँगा, वो सारी चीजें मैं बताऊँगा लेटर ऑन।
ठीक है। ठीक है जी।
तो ये देखिए सुशांत जी, समझिए जरा,
Thank you.
जी गुरु जी।
आप अपना वो ऑन रखिए माइक्रोफोन, बाकी कोई ऑन नहीं रखेगा प्लीज, बाकी सब बंद कर लें, तो क्योंकि इनसे मैं यस नो में आंसर पूछूँगा।
जी जी।
तो सुशांत जी बताइए लग्न क्या है इसकी?
स्क्रीन तो शेयर नहीं हो रहा है अभी।
अच्छा स्क्रीन शेयर कर देता हूं मैं, रुकिए। दिख रही है स्क्रीन?
नहीं, नहीं, लेकिन हमने ये कुंडली बना लिया था, ये मीन लग्न का कुंडली था।
अच्छा, तो इसका लग्न का आप लग्न और Navamsha लग्न दोनों नोट कर लो, क्या आ रहा है बताओ।
हाँ जी, बना लिया है, दोनों बना लिया था।
नहीं क्या आ रहा है वो बताओ मुझे।
जी, डी वन में तो लग्न का साइन ट्वेल्व है और डी नाइन।
पाई से पाइसेस का आपका कैप्रिकॉन Navamsha आ रहा है,
जी जी जी।
तो पाइसेस का कैप्रिकॉन Navamsha अब इस सर्कुलर चार्ट में जाइए आप, ये यहाँ पे मैंने मार्क कर दिया इसको, ये पाइसेस में कैप्रिकॉन Navamsha है, ये आपका स्टार्टिंग पॉइंट हो गया। क्लियर है?
जी।
ये हमेशा स्टार्टिंग पॉइंट होगा, काउंटिंग यहीं से शुरू की जाएगी हर बार।
जी। ये मतलब ये जो सर्कुलर चार्ट में कहाँ से काउंट करेंगे, टेन से या ट्वेल्व से?
ये जो टेन लिखा हुआ है, ट्वेल्व में टेन जो लिखा हुआ है यहां से,
अच्छा, ट्वेल्व में टेन लिखा हुआ।
ठीक है, टेन दस लिखा हुआ है, टेन।
जी, वहां पर तो टेन भी लिखा है सर्कुलर चार्ट में और ट्वेल्व भी लिखा हुआ है, तो ये टेन से
अरे भाई ट्वेल्व तो डी वन लग्न, लग्न का, लग्न चार्ट का ट्वेल्व और Navamsha का टेन है या नहीं?
जी।
ये ऊपर के जो लिखे हुए हैं Navamsha को रिप्रेजेंट करते हैं, और ये लिखे हुए हैं ये लग्न की राशि को रिप्रेजेंट करते हैं, यहाँ पे जो लिखे हुए हैं, और ये Navamsha को रिप्रेजेंट कर रहे हैं,
जी जी जी। जी।
ठीक है।
जी।
तो मैंने क्या लिखा, उसकी लग्न ट्वेल्व थी और Navamsha टेन था, तो राशि वालियों में ट्वेल्व लिया, Navamsha में टेन लिया, इसको मार्क कर लिया, ये टेन आपका मार्क हो गया। Is that clear?
जी।
अब आप क्या करिए, इसके अंदर प्लेनेट आपने नोट किए हुए हैं, तो बताइए कि आ, मार्स, मार्स बताइए किस राशि में है और किस Navamsha में है।
डी वन में ये जेमिनी में है और डी में अ, वो में है,
हाँ, मेष में, मेष में है ना?
धनु में, धनु धनु में है,
नहीं, मेष में है, डी नाइन में।
डी नाइन में धनु में है ना,
किसकी बात कर रहे हो आप?
मरकुरी का।
अच्छा, मरकरी की बात कर रहे हो, ठीक है। तो अब आप क्या करिए, यहां पर ये तो हो गए राशि थ्री
जी।
और Navamsha कौन सा हो गया, नाइन हो गया।
जी।
अब आप जहां मैंने मार्क किया था वहां से यहां तक नाइन तक काउंट कर लीजिए अब, ठीक है।
आ, मतलब आपने टेन से मार्क किया था ना?
हाँ, वहीं से गिनना शुरू करिए, तो वन टू थ्री, थ्री तो यहां तक हो गए।
जी।
इसके बाद ये नाइन Navamsha वन साइन में हो गए, ट्वेल्व हो गए,
जी।
फिर नाइन टू साइन में हो गए, ट्वेंटी वन हो गए।
जी।
अब इसके बाद twenty two, twenty three, twenty four आ गया नाइन पे,
जी।
तो ट्वेंटी फोर लिखवाया मैंने आपको।
जी।
अब मार्स देख लो, बताओ मार्स का
मार्स भी तो ये तीन नंबर साइन में है डी वन में, और डी नाइन में मार्स वन साइन।
वन, तो ये देखो ये थ्री वन ये हो गया, अब दिख रहा है आपको?
जी।
तो वहीं टेन से यहाँ तक गिनते हुए चले आ जाओ। तो टेन इलेवन ट्वेल्व थ्री ये हो गए, इसके बाद नाइन इसमें हो गए ट्वेल्व नाइन टू साइन में हो गए ट्वेंटी वन और इसके बाद twenty two twenty three twenty four twenty five twenty six twenty seven twenty eight आ रहा है।
जी। जी, जी, जी।
आगे समझ में?
हाँ जी, हाँ जी, आ गया।
यही है बस। तो इन पर्टिकुलर ईयर्स के अंदर उसकी लाइफ के अंदर इंपॉर्टेंट इवेंट्स होने वाले हैं।
जी, जी, जी।
इसी चीज को मैंने यहाँ पर पीडीएफ में लिख दिया है समझाने के लिए, तो बाद में आपको किसी को नहीं समझ में आए तो वो समझ सकता है।
जी, जी, जी।
चलो आज की क्लास में हम यहीं तक रखेंगे। अभी किसी को कोई डाउट है तो वो पूछ सकता है in the end. Next technique मैं नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा, मगर एक चीज और बता देता हूं मैं, नेक्स्ट क्लास में तो इसे बताऊंगा। परवीन जी पूछिए, आप क्या पूछ रहे हो, आपने हैंड रेज किया हुआ है।
इसमें एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज चलेंगे ना सर इसमें?
हाँ जैसे चले हैं वैसे ही चलना है।
तो अगर बारहवें के बारहवां हमारा वो है डी वन की राशि हो गया।
वो उन्हें देखने की जरूरत नहीं है, वो इवेंट बहुत बाद में होंगे, इसलिए उन्हें मत देखिएगा।
हाँ हाँ मतलब रिवर्स जाके तो नहीं मतलब चलना क्लॉक उसमें सेम डायरेक्शन में है ना सर?
हाँ तो वो इवेंट काफी लेटर स्टेज पे होंगे, वो ज्यादा हमारी मदद नहीं कर पाएंगे।
ठीक है। हाँ वही।
और इसमें जिनके प्लैनेट्स एक्चुअली सातवें से बारहवें भाव में होते हैं वो भी ज्यादा मदद नहीं कर पाते इस टेक्निक में।
हाँ। ये यही डाउट यही डाउट तभी डाउट आया सर कि मैंने प्लान बाद में आया तो फिर दिक्कत आ जाएगी।
हाँ वन से छह भाव तक हैं, सात भाव तक हैं, तो वो ज्यादा हेल्प करेंगे। और पहले तीन चार हाउसेज में तो वो काफी ज्यादा मदद करेंगे। बाकी यदि किसी के सात से बारह भाव में ज्यादातर प्लेनेट हैं तो वो फिर हम ये टेक्निक ज्यादा नहीं लगा सकते। अब एक चीज और बता देता हूं, आपकी कुंडली में जब भी आपको ये परेशानी आ रही है, लग्न निर्धारित करने में डिफिकल्टी आ रही है कि लग्न ये होनी चाहिए या ये होनी चाहिए, तो लग्न संधि पे किसी भी नेटिव का जन्म है, वहां पर डिफिकल्टी आती है लग्न डिसाइड करने में।
एक जो।
तो ऐसे केस में आपको ये ध्यान रखना है कि हम प्लेनेट के प्लेसमेंट के बेस पर भी पता कर सकते हैं लग्न सही है या नहीं है। आप जो लग्न मानकर चल रहे हो वो करेक्ट है या नहीं है। एनीवे वो मैं नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा। हर एक प्लेनेट का एक करेक्टरिस्टिक होता है। जैसे आपका चंद्रमा है, चंद्रमा ये डिसाइड करता है कि आपका चंद्रमा जिस भाव के अंदर जाकर बैठ जाए वो आपके मन को बताएगा कि मन किस चीज के अंदर लगेगा आपका। मून इज मन, और मून जिस भी भाव में जाकर बैठा है आपकी कुंडली में, आप उसे माने या ना माने, इंटरनली आपका मन उस चीज पर बहुत ज्यादा फोकस्ड होगा।
सपोज़ आपका चंद्रमा जाकर बैठ गया पाँचवें भाव के अंदर, फिफ्थ हाउस के अंदर, तो आप ये मानकर चलिए कि आपका जो मन है वो लर्निंग में लगेगा, संतान में लगेगा, किसी खेलकूद में लगेगा, एंटरटेनमेंट में लगेगा। इसी तरीके से यदि आपका मून चला जाता है टेंथ हाउस के अंदर जाकर बैठ जाता है किसी के, तो आपका मन प्रोफेशन में लगेगा, अपनी नेम फेम में लगेगा कि मेरा नेम फेम होना चाहिए। इसी तरीके से चंद्रमा यदि आपकी कुंडली के ग्यारहवें भाव में चला जाता है तो आपका सारा का सारा मन यार दोस्तों में लगेगा, सोशल सर्किल के अंदर लगेगा, या आपका मन इस चीज में लगेगा कि आपको मैक्सिमम प्रॉफिट किस तरीके से हो। इसी तरीके से यदि आपका चंद्रमा दूसरे भाव के अंदर जाकर बैठ जाता है तो आपका मन अपने परिवार के अंदर लगेगा, आपका मन वेल्थ क्रिएट करने में लगेगा कि मेरे पास किसी भी तरीके से वेल्थ हो। इस तरीके से सभी प्लेनेट आपकी कुंडली में कहां पर जाकर बैठे हुए हैं, उसके बेस पर हम निर्धारित करेंगे लग्न, जो मैं नेक्स्ट क्लास में आपको बताऊंगा। तो आज की हमारी पहली क्लास थी, तो मैं ज्यादा बर्डन नहीं देना चाह रहा था। मैथमेटिकल कैलकुलेशंस हम यूज करेंगे, उत्तर कालामृत के कंसेप्ट हम यूज करेंगे, और उत्तर कालामृत के जो कंसेप्ट है उससे हम अप टू सेकंड इतने समय पर नेटिव का बर्थ हुआ होगा वो हम निकालेंगे। और वो क्लासिकल कंसेप्ट है, उत्तर कालामृत कालिदास ने लिखी थी और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लासिक है, और birth time rectification में इससे ज्यादा सटीक कोई भी नहीं है, तो उसके बेसिस पर हम कैलकुलेट करेंगे। तो आज की क्लास को हम एंड करते हैं। नमस्कार।
प्रणाम
एक
जय श्री राम।
सर।
क्वेश्चन सर, एक क्वेश्चन Sir, एक क्वेश्चन सर, एक
Good night sir.
जी जी पूछिए पूछिए।
क्वेश्चन सर, जैसे सर जैसे अब हमारा संधि पे नहीं है, लगन संधि पे नहीं है, तो क्या हम भी चेक कर सकते हैं?
नहीं, संधि पे नहीं है तो आपको यदि डाउट है, वैसे तो आप चेक करो ही, मैंने कहा है उस टेक्निक से क्या सही निकलती है कि नहीं है टेक्निक।
ठीक है सर, हाँ जी हाँ जी, ये हमारा चेक कर सकते हैं ना।
वो तो आप सब देखो, हम एक क्लासिक्स पढ़ रहे हैं, ये मे, मेरी क्रिएटेड चीजें नहीं पढ़ रहे। ये जो क्लासिक्स में शास्त्रों में लिखा हुआ है, हम लोगों पर यह जिम्मेवारी है कि उसे हम चेक करें और उसकी कितनी एक्यूरेसी है वो हम आपस में एक दूसरे से डिस्कस करें। मैं आपको जो पढ़ा रहा हूँ, मेरी क्रिएटेड एक भी चीज नहीं पढ़ाऊंगा। वो जो क्लासिक्स में लिखी हुई है और वो क्लासिक्स की सारी चीजें एज it is apply नहीं होती। कोई चीज ज्यादा अप्लाई होती है, कोई चीज कम अप्लाई होती है। तो हम आपको यदि कोई लगता है यदि कि हाँ मैंने अप्लाई किया और बिल्कुल सही बैठा, तो आप बताइएगा नेक्स्ट क्लास में, और आपको लगता है कि नहीं बिल्कुल सही नहीं बैठा तो वो भी बताइएगा, तो हम उसके बेसिस पर इन चीजों को आगे और वो करेंगे study.
ठीक है, thank you sir, thank you sir.
Okay, thank you, thank you.
प्रणाम sir.
Sumangal
Guru ji
Thank you so much sir.
ma'am, आपने भी हैंड रेज किया हुआ है जी, पूछे।
गुरुजी। हाँ जी गुरुजी, मेरा प्रश्न नहीं है, मेरा मैंने ये पूछना है, जैसे जो सॉफ्टवेयर आप यूज कर रहे हो वो वाला सॉफ्टवेयर तो हमारे पास नहीं है, फिर वो बदल जाएंगे जो आप हमें क्वेश्चंस दोगे तो।
नहीं नहीं, कुछ नहीं बदलेगा, कुछ नहीं बदलेगा।
तो जो आप
कुछ कुछ नहीं, कोई भी सॉफ्टवेयर यूज़ कर लो, इसमें सॉफ्टवेयर का कोई रोल नहीं है आपके पास। बर्थ चार्ट और Navamsha होना चाहिए, आप कॉपी पे बना के यूज़ कर लो चाहे।
अच्छा ठीक ठीक है जी ठीक।
जी जी।
Thank you sir.
Okay okay. चलो नमस्कार सभी को, प्रणाम, गुड नाइट।
ओके सर प्रणाम सर।
नमो नमः।
नमस्कार सर।
जी नमस्कार जी, नमस्कार।
तीस परसेंट ज्यादा।